हाय हेलो नमस्ते फ्रेंड्स, आज के Rail Karwaan में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि क्या रेल का इंजन आगे या पीछे ना लगाकर बोगियों के बीच में भी लगाया जा सकता है। तो आज की पूरी वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। जी हाँ, वर्तमान में जितने भी लोकोमोटिव भारतीय रेल में चल रहे हैं सभी को इस तरह डिजाइन किया गया है कि उन्हें मल्टीपल यूनिट ट्रेन कंट्रोल तकनीक के तहत उनके कंट्रोल डेस्क या ड्राइवर डेस्क से केबल जोड़कर उस कंट्रोलिंग को ट्रेन के किसी भी हिस्से में शिफ्ट कर सकते हैं। यदि दूसरे लोकोमोटिव से कंट्रोल करना है तो उसकी ड्राइविंग कैब में सभी कंट्रोलिंग इक्विपमेंट्स पहले से ही लगे हुए हैं, अतः उन्हीं का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन यदि ट्रेन के किसी हिस्से को, जो कि ज़्यादातर ट्रेन के आगे और पीछे वाला हिस्सा होता है, ड्राइविंग कैब बनाकर कंट्रोल करना है तो वहाँ इन कंट्रोलिंग इक्विपमेंट्स को लगाना पड़ता है। जैसे कि कुछ वर्ष पूर्व तक DMU मतलब डीजल मल्टीपल यूनिट ट्रेन की तरह होता था, जिसमें एक diesel locomotive के आगे पीछे चार कोच लगाकर कंट्रोलिंग के लिए ट्रेन के दोनों सिरों पर ड्राइविंग कैब बनाए गए थे और ट्रेन चलने की दिशा वाली ड्राइविंग कैब से ही बीच में लगे लोकोमोटिव का संचालन किया जाता था, जिसके लिए लोकोमोटिव से लेकर दोनों सिरों तक एमयू केबल्स लगाए जाते थे। फिर बाद में इस तकनीक को और विकसित किया गया और वर्तमान में डेमू, ईएमयू एवं वंदे भारत जैसी ट्रेनें सामने आई, जिनमें अलग न किए जा सकने वाले लोकोमोटिवों को ट्रेन के हिस्से की तरह इस्तेमाल किया जाता है। इतना ही नहीं, डीजल के W D G four class locomotive में तो एम यू केबल लगाने की भी जरूरत नहीं है। इन लोकोमोटिवों में नवीनतम डिस्ट्रीब्यूटेड पावर कंट्रोल मतलब डीपीसी सिस्टम का इस्तेमाल करके ट्रेन के आगे लगाए गए लोकोमोटिवों से ही ट्रेन के पीछे या बीच में लगाए गए लोकोमोटिवों के बीच वायरलेस डेटा रेडियो के माध्यम से उनके ऑपरेशन को सिंक्रोनाइज करने के लिए रियल टाइम कम्युनिकेशन स्थापित किया जा सकता है। अतिरिक्त फायदों के तौर पर सभी लोकोमोटिवों से एक साथ ब्रेकिंग की जाती है, जिससे ब्रेकिंग डिस्टेंस में कमी लाई जा सकती है और इस काम के लिए इन लोकोमोटिवों के बीच रेडियो फ्रीक्वेंसी कनेक्टिविटी तकनीक का इस्तेमाल करके हैवी लोडेड गुड्स ट्रेनों को कुछ डिवीजनों में चलाया भी जा रहा है। उम्मीद करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि क्या रेल का इंजन आगे या पीछे ना लगाकर बोगियों के बीच में भी लगाया जा सकता है। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।